हर हर महादेव गुजरात के जिला बनास काठा से हैं और इनका नाम है ललेत उपाद्याई जी इन्होंने बहुत अच्छा प्रश्न किया है यह पूछ रहे हैं कि हमारे यहां जो सादू या सन्यासी होते हैं उनका अंतिम संस्कार नहीं किया जाता है अपित उन्हें समाधी दी जाती है क्या यह उचित है अगर उचित है तो इसका शास्त्री प्रमान क्या है क्रपया मार्ग दर्शन करें पुनह प्रणाम ठीक है जी ऐसा है उपाद्याई जी प्रश्न बहुत अच्छा है आपने कहा कि इनका अंतिम संस्कार नहीं किया जाता ये ठीक नहीं क्योंकि अंतिम संस्कार कोई ऐसा नहीं है कि वो जल में डाल दिया तो अंतिम संस्कार नहीं हुगा या उनको गाड दिया गया तो अंतिम संस्कार नहीं हुगा अंतिम संस्कार क्या है कोई जलाना ही अंतिम संस्कार नहीं है अंतिम संस्कार शास्त्र अंतिम शरीर की जो प्रतिपत्ती बता है जिस तरीके से वो संस्कृत हो जैसा वो विदान किया जाए वही अंतिम संस्कार है है ना तो ये भी अंतिम संस्कार है ये भी शास्त्रों में बरनेत है मुख्य रूप से हमारे यहाँ चार बरनों चार आश्रम है जे तो आप जानते ही होंगे तो चारों बरनों को जो है अंतिम संस्कार अगनी से दिया जाता है लेकिन जब छोटा बालक होता है कोई बालिका है जिसका जो अभी नाम करना आधि भी नहीं हुआ है वो जो अम्रित हो जाता है और छोटा बालक होता है जिसका चूडा करन संसकार भी नहीं होता है तो चूडा करन से पहले बालकों का लिखा हुआ तो उसका जलक क्रिया करने का भी भी धान है जल में प्रभाःत कर देना या उसको खनन कर देना खनन, प्लवन, दहन ये तीनों ही क्रिया नहीं हमारे ब्रह्मचारी बानप्रस्थ इन सभी का जो है अगनी से संबंध होता है ब्रह्मचारी है वो इंदित्य अगनी उत्र करता है अगनी उत्र का बिदान है ग्रियस्त के लिए भी अगनी उत्र दूसरे तरीके अगनी उत्र होता है तो अगनी उत्र का बिदान है सरवा धानी अर् सत्यादानम तो दारकाले वो जो दारकाल में आव सत्यादान का आधान होता है तो अगने उत्तरी होते हैं जो बानपरस्त होते हैं वो भी अगने उत्तरी होते हैं देखा हुआ है बन में जाकर के अगनी स्थापना करके रहें अगनी की स्थापना उनकी रहती है अगनी की सु अगनी से उनका कोई सम्मंद नहीं रहता है ना वे अपने लिए भोजन पका सकते हैं अगनी पर ना ही अगनी उत्र कर सकते हैं ना ही किसी के यह यगी इत्याद करवा सकते हैं अगनी से उनका सम्मंद इस रूप में नहीं रहता है इसलिए उनको पक्व विक्षा करने का दिक जब घर में भी लिखा हुआ है गाउं में जाएं बिक्षा मागने के लिए जाएं तो पहले दुआ बंद हो जाएं माना कि अगनी बंद हो जाएं लोग भोजन कर लें तब सन्यासी बिक्षा लेने के लिए जाएं यह सास्त्रों में लिखा हुआ है तो अगनी से उनका संबंध नहीं है तब उनका जो है संसकार अगनी में नहीं हो सकता तो क्या हो सकते अब दो ही बचे या तो प्लवन या खन उनको गाड़ा जा सकता है या जल किरिया की जा सकती है प्लवित किया जा सकता है तो सन्यासी भी भी हमारे जांगे होते हैं जान देना कुटी चक, बहुदक, हंस और पर्महंस तो क्या इन चारों प्रकार के सन्यासीयों के लिए यहीं भी हित हैं वे नहीं जो कुटी चक हैं उनको तो जो है जलाना ही चाहिए देखिए अब जो आप सास प्रमान की बात कर रहे हैं तो देखिए धर्म सिंदू गरंथ है ये और धर्म सिंदू में यहाँ लिखा हुआ है सन्यासियों का अथ मृतयति संस्कारह अब मृतयति के संस्कार का विवरण बतलाते हैं तो पहले जो इसके बीच में से सुनी हैगा जो प्रसंग चलना है फिर सुरू से भी कुछ बतलाएंगे ये कह रहा हैं कि परमहंस चारताजी के सन्यासि बताए उसमें जो सबसे चौथे होते हैं परमहंस परमहंसस्या इस्थले समाधिर मुख्या परमहंसों का इस्थल में समाधी देना मानि खोद करके उनको खनन करके गार देना ये ही मुख्या है अगर उनको जल समाधी भी देते हैं तो वो जो जले मध्यमा वो जो दंड सन्यासी होते हैं दंडी सन्यासी जिनको का जाता है हमारे पूजे संकराचारी जैसे हैं या और भी दंडी सन्यासी हैं तो उनकी जो क्रिया है वो मुखिरूप से खनन है और जल में भी हो सकता है जले मध्यमा जल क्रिया करना उनके लिए मध्यम है कुटी चकम कुटी चकन तू प्रदहेद कुटी चकम तू प्रदहेद कुटी चक को तो केवल जलाना ही चाहिए और प्रिकायते बहुदकम हंसो जले जले तू निक्षिप्या और बहुदक को और हंस को जले तो निक्षिप्य, वो जलमे ही उनको करना चाहिए, उनके लिए जले ही, पलबा नहीं मुख्य है, और परमांसम प्रपूरायेत इति बचनाथ, परमांसम प्रपूरायेत ऐसा बचन है, परमांसम को तो पूरित कर दे, गार दे वे, ढग दे वे, यही बचन है, मुख्य रूप से कुटी चक को तो जलाए ही उनको नहीं का रहा है उनको प्लवित नहीं का रहा है आगे लिखते हैं कि कुटी चक को छोड़ करके और जो तीन सन्यासी भर्चे बहुदक, हंस और परमंस इनको कभी भी जलाए है नहीं कुटी चकात अतिरे केड़ इनको छोड़ करके न दहेत यतिकम कचित यतिकम कचित न दहेत कभी भी यतिका जो है दहन नहीं करना चाहिए तो यह किरिया कौन करेगा तो लिखा है पुत्रह शिष्यवा शनात्वा बपनम करके न दिकार प्राप्ति के लिए और बोले यदि पुत्रा तिरिक्त बपनम कृता करता हम पुत्र यदि नहीं हो कोई शिश्य कर रहा हो तो वो बपन करवा है अथवा न करवा है इसनान करके और प्राइस चित्र करके कि मुझे यह जो सन्यासी के शरीर का संसकार करने का अधिकार प्राप्त हो इसलिए ये प्राइस चित्र करें और फिर महां बतला है गया है कि सवनक के अनुसार बिद्विदान सवनक जी ने इसका बिदी लिखी हुई है यती संसकार का तो इसमें बतला रहे हैं कि मंत्र पूर्वक बिदी पूर्वक वहां जितना बड़ा उनका दंड होता है उतना बड़ा गड़ा खोद है गहरा और उसमें भी एक अंदर और गड़ा खोद है छोटा सा तो वहां उसमें उनको यती को बिठाये जाता मंत्र पूर्वक और वहां पिर उनकी शंक से जो कपालक किरिया होती है सन्यासियों की, सन्यासियों की जो किरिया होती है वो शंक से होती है, जो शिरवेदन किया जाता है वो शंक से करना चाहिए, चाहे वो जलपलबन हो, चाहे जो है उनका खनन हो, तो वो किरिया इत्याज करके और उनका दंड भी उनक जल में चला जाए उपर ना आए इसलिए उनको जल में समाधी दे दी जाती है और उपर से फिर कुसा अच्छा दित कर दिया जाता है उसमें पंच गब बी डालना है और भी संभार इत्यार डालना है उनके मंत्र है पूरी बिद्विदान मां बतलाया गया है तो फिर उसमें नमक इत्याद लेखा हुए पूरी सूक्त से मंत्र बोलते हुए उसमें नमक बर है उस गड़े में रखना आए तो और फिर मिट्टी से उसको प्रपूरित कर देवे बाद में और भी किरियां है शूरसी यादि किरियां वो सब उनकी बिद्विदान पूर्वा करनी पर समाध्युद सर्ग भी होता है समाधी का हुद सर्ग कर दिया जाता समाधी बना दी जाती उनकी इसमारक बना दिया जाता जो सार्व जनिक हो जाता है उसमें कोई भी जाय दर्शन करें वहां शिवलिंग की सापना भी होती है यह जो सन्यासियों का समाधी इस्थल जो ब हुआ जानना संयासी गुरहे पदाली है जो अगनिविद्धिजी से लिखवाई थी पूझ गुर्देव के जो गुर्भाई है जो तरीके से वह संदू में देखें और कर्मकानदीर प्रदीप में देखें इसी तरीके आप इस तरीके की कोई शंका न करें कि उनकी समाधी क्यों दी जाती है शास्त्र में जिसके लिए जो अंतिम संस्कार जिस प्रकार लिखा है वैसे ही करने में भलाई है